Jai Hind friends, welcome back to my YouTube channel. I am Tushar and welcome you again in a new video. Today we are going to start the service subject of the Naval NCC. So common subject में जो रैंक स्ट्रक्चर वगैरह है और हम्म, सब कुछ कॉमन सब्जेक्ट में है, वो सब आप लोग थोड़ा बहुत पता होगा एनसीसी के बारे में, नावल एनसीसी के बारे में कब एस्टेब्लिश हुआ, या फिर मैं और एक वीडियो में वो सब डाल दूंगा। लेकिन आज हम लोग सर्विस सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। यूनिट वन जो है हमारा नावल ओरिएंटेशन, मतलब नेवी के बारे में ही हम पढ़ेंगे। नेवी क्या है, उनका हेड कौन है, वही सब पढ़ेंगे हम। तो सेक्शन वन में इसका क्या है, नेवी का हिस्ट्री वगैरह है, तो हम सेक्शन टू से शुरू करेंगे। सेक्शन टू में क्या है, organisation of navy, naval headquarter, command, ships, establishment, यही सब है सेक्शन वन में। सबसे पहले हम जानेंगे क्या, नेवी का हेड, जिसको बोला जाता है सी एन एस, यानी कि चीफ ऑफ नावल स्टाफ। यह है सी एन एस। नेवी का जितना भी कुछ काम होता है, जितना भी कंट्रोल वगैरह होता है, वो इनके द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है, सी एन एस। इनका नाम क्या है आपको पता होना चाहिए, इनका नाम है एडमिरल। ये जो है एडमिरल, ये रैंक स्ट्रक्चर में आप लोग पढ़ोगे, ये रैंक है एडमिरल आर हरि कुमार। यह है C N S of Indian navy. तो नावल हेडक्वार्टर जो है एन एच क्यू, यानी कि नावल हेडक्वार्टर, नावल हेडक्वार्टर वो कहाँ लोकेट होता है, न्यू दिल्ली में। ओके, न्यू दिल्ली में नावल हेडक्वार्टर हमारा है। तो जो सी एन एस है हमारा, चीफ ऑफ नावल स्टाफ, जितना भी कुछ काम होता है एक ऑफिसर थोड़ी करेंगे, तो उनको, उनके अंडर में थोड़ा बहुत सारे प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स है जिनके द्वारा ये सब काम मतलब, अ, काम पे होता है। ये सब मतलब, अ, कोई भी काम हो तो इनके साथ ही करते हैं। ये चार जो प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर है, यानी कि ये हो गए C N S, chief of naval staff, उनको किन, किसका ज़रूरत है, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स का ज़रूरत है। अच्छा, four principal staff officer are there, these are V C N S. इसका मतलब क्या है, वी सी एन एस का मतलब vice chief of naval staff. इसके बाद आता है D C N S. D C N S का मतलब क्या होता है, deputy chief of naval staff. इसके बाद आता है सी ओ पी, यानी कि chief of personnel, C H I E F of personnel. इसके बाद आता है चीफ ऑफ मटेरियल। ये हो गए फोर प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स।
अब जो सी एन एस है, मतलब चीफ ऑफ नेवल स्टाफ जो है, करते क्या है, उनके काम जो है चारों नावल कमांड में होता है। नेवी में हमारा चार कमांड है, four commands are there, these are named. पहले आया हमारा वेस्टर्न नावल कमांड, सेकंड में क्या है eastern naval command, W N C का मतलब western naval command, E N C का मतलब eastern naval command, S N C मतलब साउदर्न नावल कमांड। लास्ट में आता है यूनिफाइड नावल कमांड, नॉर्दर्न नहीं, यूनिफाइड नावल कमांड। ओके, तो सबसे पहले हम जाएँगे कहाँ, V C N S. V C N S का काम क्या होता है? सी एन एस का काम तो आपको पता ही होगा, नेवी में कुछ भी होता है तो सी एन एस उनका हेड होते हैं, chief of naval staff. Okay, तो सी एन एस हो गया। वी सी एन एस का मतलब क्या होता है? Vice chief of naval staff. उनका काम हो-, क्या होता है? He, he is the head of staff branch I, head of staff branch I, staff branch one जो होता है उनका हेड होता है। इसका काम क्या है? ये जो स्टाफ ब्रांच आई है इसका काम क्या है कि planning, programming of all administrative service, services, ये होता है। किसका काम? स्टाफ ब्रांच आई का काम। स्टाफ ब्रांच आई में जो, जो कुछ भी है वो होता है, नेवी में कुछ भी काम होगा उनका प्लानिंग प्रोग्रामिंग जो होगा वो स्टाफ ब्रांच आई ही करेगा। ओके, तो इनका काम जो स्टाफ ब्रांच आई का काम होगा तो वी सी एन एस का काम वही होगा ना, क्योंकि वो स्टाफ ब्रांच आई का हेड होते हैं। तो he is responsible for planning, programming and all administrative services. Okay, और एक बात होता है, जब सी एन एस एब्सेंट होते हैं तो उनका एब्सेंस में भी C N S C N S की तरह काम करते हैं। ये हो गया वी सी एन एस। इसके बाद क्या आता है? D C N S. D C N S का मतलब क्या हो गया? Deputy chief of naval staff. तो अगर V C N S staff branch I का हेड है तो डी सी एन एस क्या होगा? Staff branch double I, head of staff branch double I, यानी कि स्टाफ ब्रांच टू। अब आप बताओगे कि स्टाफ ब्रांच टू का काम क्या है? स्टाफ ब्रांच टू का काम है जो भी प्लानिंग प्रोग्रामिंग करता है स्टाफ ब्रांच आई, उनका ऑपरेशन, उनका कम्युनिकेशन, ये सब करना है staff branch double I. Okay, तो इनका काम क्या हो गया? He is responsible, sorry कुत्ते भौंक रहे हैं, he is responsible for operation, intelligence, communication, submarine. Submarine मतलब वही जहाज पनडुब्बी जो डाइव्ड स्टेट में सर्वे करता है, एंड नावल एविएशन। नावल एविएशन मतलब ये जो हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट, वही हो गया नावल एविएशन। ओके, then हम कहाँ पे आएँगे, सी ओ पी यानी कि चीफ ऑफ पर्सनल, याद है ना, chief of personnel. C O M का मतलब chief of material, chief of material. Okay, C O P है chief of personnel. It controls the manning requirement of the navy. Manning requirements क्या है, जितने भी, अ, लोग मतलब जितने भी स्टाफ्स होंगे जो नेवी में रिक्रूटमेंट होता है उनका, मतलब नेवी में ज्वाइन करते हैं तो उनका ट्रेनिंग, उनका वेलफेयर, डिसिप्लिन, डिसिप्लिन मतलब क्या आ गया, ड्रिल वगैरह आ गया, डिसिप्लिन मतलब काम पे सही होना, ये सब आ गया ऑफ नावल पर्सनल। ये चीफ ऑफ पर्सनल का काम होता है, चीफ ऑफ पर्सनल यही सब करते हैं। Okay, it controls the manning requirement of navy and he is responsible for recruitment, training, welfare and discipline of naval personnel. Okay, ये हो गया सी ओ पी। इसके बाद क्या आता है C O M, come C O M, chief of material. वैसे आपको यहाँ पे याद रखना है चीफ ऑफ मटेरियल क्या करता है, जो मेंटेनेंस है शिप का, अगर कहाँ युद्ध करने गया होगा शिप या फिर, अ, मर्चेंट शिप में कुछ खराब आता है ना, खराब हो जाता है कभी, तो उनका मेंटेनेंस कौन करता है, चीफ ऑफ मटेरियल। ओके, तो chief of material The chief of material is responsible for handwriting को थोड़ा इग्नोर करना, responsible for maintenance and assistance, providing maintenance and assistance to the ships. ये हमने पढ़ लिए प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर के बारे में। अभी जाएँगे naval commands. Naval commands, navy का जो कुछ भी काम होता है वो वहीं से ऑपरेट किया जाता है। कुछ भी होगा, ट्रेनिंग हो या फिर कोई वार हो वगैरह, कुछ भी यहीं से ऑपरेट किया जाता है। नावल कमांड्स हमारा कितना है? फोर नावल कमांड्स आते हैं यार। मैंने पहले बोला था eastern naval command, western naval command, southern naval command and eastern naval command, western naval command, southern naval command and unified naval command. Okay, तो सबसे पहले क्या होता है? Western naval command. Western naval command W N C, ये प्रेजेंट कहाँ होता है? सबसे पहले बात, प्रेजेंट इन मुंबई। डब्लू है ना, डब्लू डब्लू को उल्टा कर दो, एम, एम फॉर मुंबई, याद रखने का तरीका है। प्रेजेंट इन मुंबई मतलब यह मुंबई में है। तो फिर जितना भी नावल कमांड है, four naval commands are commanded by a vice admiral, मतलब उनका हेड जो होते हैं वो वाइस एडमिरल होते हैं, commanded by a vice admiral. वो कोई भी वाइस एडमिरल हो सकता है, वाइस एडमिरल उनका रैंक होना चाहिए, तो वो उनको ही कमांड करेंगे। जितना भी नावल कमांड है उनका हेड होगा कोई वाइस एडमिरल। तो जो वाइस एडमिरल है उनका तो रैंक वाइस एडमिरल है, लेकिन इन नावल कमांड्स में उनको कुछ बोला जा रहा होगा, वो कैसे, मतलब वो एक वाइस एडमिरल है लेकिन डिजाइनेटेड है कुछ अलग उनको बोला जा रहा है। ये क्या बोला जाता है? फ्लैग ऑफिसर्स, उनको फ्लैग ऑफिसर्स बोला जाता है। वाइस एडमिरल उनका रैंक है, लेकिन उनका नाम जो है स्पेसिफिकली इन कमांड्स में इनको फ्लैग ऑफिसर्स बोला जाता है। तो वेस्टर्न नेवल कमांड में जो है फ्लैग ऑफिसर, ये फिर आ, ये मैं लिख देता हूँ commanded by vice admiral. याद रखिएगा, कमांडेड बाय वाइस एडमिरल। तो वाइस एडमिरल जो है इसे कमांड करते हैं, डिजाइनेटेड एज, वही vice admiral designated as F O C I N C W. Okay, इसका मतलब क्या हो गया? Flag officer commanding, I N का मतलब इंडियन नेवल नहीं है, I N का मतलब इन ही है, इन चीफ, डब्ल्यू पर west. Okay, western naval command में flag officer commanding in chief west, ये हो गया वेस्टर्न नेवल कमांड। ये एक ऑपरेशनल कमांड है, it is an okay operational command. याद रखने वाली बात यही है, ऑपरेशनल कमांड वाइस एडमिरल, जितना भी नावल कमांड्स होता है वाइस एडमिरल के द्वारा कमांडेड किया जाता है, और vice admiral designated as F O C I N C, flag officer commanding in chief west. ये हो गया वेस्टर्न नेवल कमांड। इसके बाद आ गया ईस्टर्न नेवल कमांड। इसका ईस्टर्न नेवल कमांड कहाँ पे प्रेजेंट होता है? प्रेजेंट इन विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम, वही वाइजाग वाला विशाखापट्टनम में प्रेजेंट होता है ईस्टर्न नेवल कमांड। जैसे कि मैंने बोला था नेवल कमांड मतलब commanded by a vice admiral, it is also commanded by vice admiral. Okay, लेकिन ये designated as flag officer commanding in chief east, वो होता था वेस्ट, ये होता है ईस्ट। वही फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग मैं दोबारा लिख नहीं रहा हूँ, लेकिन वही होगा flag officer commanding in chief, I N पर in chief east. It is also an operational command. Operational command मतलब कुछ भी काम होता है वहीं से ऑपरेटिंग किया जाता है और कुछ नहीं किया जाता। इसके बाद आता है थर्ड में S N C, southern naval command या फिर southern naval command, located at और प्रेजेंट एट कोच्चि, केरला का जो कोच्चि है वही प्रेजेंट होता है। सॉरी ये दिख नहीं रहा, ठीक है मैं ऊपर कर देता हूँ, हम्म, अब दिख रहा है ना। लोकेटेड एट कोच्चि, यह सदर्न नावल कमांड, ये भी commanded by vice admiral, commanded by vice admiral, designated as flag officer commanding, flag officer commanding in chief क्या S, F O C I N C S, south, S for south या फिर east for E for east, समझे, डब्ल्यू फॉर वेस्ट तो यहाँ लिख दिया, छोड़ो। लेकिन ये जो सदर्न नावल कमांड है ये होता है क्या, ट्रेनिंग कमांड। जितना भी ट्रेनिंग है नेवी का, जितना भी ट्रेनिंग बेस है वही सब आता है कहाँ पर, सदर्न नावल कमांड में। मतलब मान लो कि ये हम उड़ीसा डायरेक्टरेट से हैं तो हमारा जो, अम, प्री नौसैनिक होता है क्या होता है, I N S Chilka में होता है। I N S Chilka एक नावल बेस है जहाँ ट्रेनिंग होता है, तो वो भी सदर्न नावल कमांड में आता है, समझे। जितना भी मतलब ट्रेनिंग होता है जितना भी नावल बेस में वो सब आते हैं। जितना भी, अ, शोर एस्टेब्लिशमेंट है जो कि ट्रेनिंग जहाँ पर होता है वो आता है कहाँ पर, सदर्न नावल कमांड में। अब लास्ट में क्या है, यूनिफाइड नावल कमांड। अब क्या आता है, unified naval command. Unified naval command कहाँ लोकेट होता है, अंडमान एंड निकोबार का जो पोर्ट ब्लेयर होता है, present in Port Blair, Port Blair में प्रेजेंट होता है। ओके, ये भी वाइस एडमिरल के द्वारा कमांडेड होता है, commanded by vice admiral, designated as, इसका थोड़ा अलग है, सिनसान, C I N C A N, flag officer, मतलब वाइस एडमिरल जो है उनका designated as C I N C A N, commanding, I N का मतलब इन ही होता है, in chief, Andaman and ऐसे नहीं, अंडमान एंड निकोबार। ओके, ये हो गया यूनिफाइड नावल कमांड। ओके, तो यूनिफाइड नावल कमांड है ये भी एक ऑपरेशनल कमांड है। ओके, ये भी it is an operational command है। लेकिन ये जो तीनों थे, सबसे पहले जो थे हमारा western naval command, eastern naval command, ये सब कहाँ कहाँ रेस्पॉन्सिबल ऑफ ओनली नेवी, मतलब ये, ये ऑपरेशनल कमांड है लेकिन ओनली फॉर इंडियन नेवी। लेकिन ये जो है it is an operational command for control of all army, navy and air force. ये तीनों के लिए होता है, इसलिए इनको यूनिफाइड बोला जाता है, समझे। तो ये हो गया यूनिफाइड नेवल कमांड। बाकी तीन जो थे western naval command, eastern naval command, दोनों नावल बेस के ही ऑपरेशनल कमांड थे, नावल ओनली नेवी पे ऑपरेशन कंट्रोल करते थे। तो सदर्न नेवल कमांड क्या है? सदर्न नेवल कमांड है ट्रेनिंग कमांड, और यूनिफाइड नेवल कमांड है तीनों के लिए ऑपरेशनल कमांड। हो गया। अब अगला टॉपिक जो है वो है फ्लीट। तो एक फ्लीट क्या होता है? फ्लीट होता है group of various types of warships and aircrafts. Aircrafts मतलब फाइटर जेट हो गया, वारशिप मतलब क्या, युद्ध जहाज। तो युद्ध जहाज एंड एयरक्राफ्ट मतलब लड़ाकू विमान, एयरक्राफ्ट्स। जो फाइटर जेट्स वही organised a unit to fight the battle और war. Okay, fleet is a group of warship and aircrafts, warships and aircrafts organized as a unit to fight the battle. Okay, तो वारशिप्स एंड एयरक्राफ्ट्स जहाँ ऑर्गेनाइज होते हैं एक युद्ध के लिए, तो उन्हें फ्लीट बोला जाता है। To Indian naval, Indian navy में दो ही फ्लीट्स है, two fleets are there, present in Indian Navy. तो वो क्या है? एम है western fleet, western fleet and eastern fleet, दो ही फ्लीट है। वेस्टर्न फ्लीट कहाँ प्रेजेंट है? वेस्टर्न नावल कमांड जहाँ प्रेजेंट है। वेस्टर्न नावल कमांड कहाँ प्रेजेंट था? डब्लू, डब्लू को उल्टा कर दो, मुंबई, मुंबई में प्रेजेंट है, प्रेजेंट इन मुंबई। ओके, लेकिन ये इसका हेड कौन है? ये जो वेस्टर्न फ्लीट होता है इसका हेड है कोई भी रियर एडमिरल, कमांड्स का वाइस एडमिरल। इसीलिए मैं बोलता था याद करने के लिए, कमांड्स का वाइस एडमिरल होता है, फ्लीट का रियर एडमिरल होता है। ज़्यादा कंफ्यूजन यही दोनों में ही होता है। तो जो हेड होते हैं फ्लीट का वो होते हैं rear admiral. Okay, commanded by rear admiral. और डिजाइनेटेड, यहाँ पे भी उनको कुछ बोला जाता होगा ना, तो designated as, designated, designated as flag officer commanding western fleet, F O C W F, मतलब इन चीफ यहाँ नहीं आएगा। Flag officer commanding in, sorry in chief नहीं आएगा, वेस्टर्न फ्लीट। ओके, ये हो गया वेस्टर्न फ्लीट। बी में क्या है? Eastern fleet. Eastern fleet present in वही विशाखापट्टनम, जहाँ नावल कमांड प्रेजेंट है वहीं फ्लीट, फ्लीट तो वहीं ऑर्गेनाइज होगा ना। ये भी कमांडेड बाय, दिख नहीं रहा ना, ठीक है, कमांडेड बाय रियर एडमिरल। इनका रियर एडमिरल जो होते हैं designated as flag officer commanding eastern fleet. मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, बस ऐसे इनका जो नोट्स है मैं लास्ट में वीडियो के साथ अटैच करके दे दूँगा, तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना। ओके, इसके बाद में लास्ट टॉपिक है आज का, इसी सेक्शन का लास्ट टॉपिक फ्लोटिला।
फ्लोटिला क्या होता है? Group of small vessels, group of small vessels क्या होता है? Flotilla, organised in a group, in a group, ये होता है फ्लोटिला। जो small vessels in a group organise होता है, फ्लोटिला तो वही होता है, वेसल्स का ऑर्गेनाइजेशन को फ्लोटिला बोला जाता है। जो स्मॉल वेसल्स है, छोटा छोटा वेसल, वेसल्स मतलब नॉर्मली छोटा छोटा सीप ही होता है, तो जो ग्रुप में ऑर्गेनाइज किया जाता है उनको बोला जाता है local flotilla, local flotilla. So the biggest local flotilla, local flotilla present in, कहाँ पर प्रेजेंट है? Mumbai. Okay, biggest local flotilla present है। तो जो बिगेस्ट लोकल फ्लोटिला प्रेजेंट है उनका हेड कौन है? ये जो लोकल फ्लोटिला है किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है? N O I C, naval officer in charge. Okay, naval officer in charge ये होता है उनका हेड। ओके, जो बिगेस्ट लोकल फ्लोटिला है, मतलब फ्लोटिला का यही होता है, naval officer in charge, flotilla का हेड यही होता है। जो, जो मुंबई का हेड कौन होता है, जो बिगेस्ट लोकल फ्लोटिला प्रेजेंट है मुंबई का, उनका हेड कौन होता है? Else local flotilla present in Mumbai, इसका हेड कौन होता है? एफ ओ एम ए, मतलब फ्लैग ऑफिसर महाराष्ट्र एरिया। ये होता है आज का टॉपिक ख़त्म। छोटा सा आपके लिए एक माइंड मैप हो गया, तो नोट्स में पढ़ लोगे, ज़्यादा मतलब, अ, ये नहीं है, मतलब इतना ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है याद रखने के लिए, तो थोड़ा सा पढ़ लोगे। इसके बाद एक शोर एस्टेब्लिशमेंट्स, कौन सा शोर एस्टेब्लिशमेंट कहाँ है, वो उनको आपको रटना ही पड़ेगा, मतलब रटना क्या, याद ही रखना पड़ेगा। तो मैं नोट्स के साथ अटैच करके दे दूँगा, पढ़ लेना। ओके, सो पहली बार आ, मैं वीडियो बना रहा हूँ ये स्टडी मटेरियल के ऊपर, पहली बार यूट्यूब में बना रहा हूँ, तो कोई गलती हुई है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। और कहाँ से आप ये वीडियो देख रहे हैं, आपका नावल यूनिट कौन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आया तो एक जो प्रोत्साहन जो होता है हमें ज़रूर देके जाइएगा। मैं पहले से लाइक करने के लिए नहीं बोला था, लेकिन अब बोल रहा हूँ क्योंकि पहला पहला बात यह है, यह है कि यह हमारा नया चैनल है, तो आपको लाइक तो करना पड़ेगा, सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा, नहीं तो चैनल तो ऊपर ही नहीं उठेगा, तो हम आप लोग के लिए वीडियो कैसे बनाएंगे। अगला भी बहुत सारे टॉपिक्स है, सर्विस सब्जेक्ट कोई छोटा टॉपिक नहीं है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, तो उनको भी कवर करना पड़ेगा। तो एक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. जय हिंद।